2018 की सक्सेसफुल मूवी मेग का सेकंड पार्ट लेकर आ चुका है। हमारी मुलाकात बार बार होगी। सबसे पहले ट्रेंच का मतलब जान लो। सो ट्रेंच मतलब ऐसी गहरी खाया नाली जो जमीन के अंदर बनाई गई है या बनी हुई है, और यहाँ ट्रेंच का मतलब है समुद्र से 25,000 मीटर नीचे की ऐसी जगह जो नॉर्मल समुद्र वाली दुनिया से अलग है। और फर्स्ट हाफ में जो कुछ भी चल रहा है वो 25,000 मीटर नीचे चल रहा है। 25,000 मीटर मतलब 25 किलोमीटर बे, वैसे वो मीटर ही था ना कि फीट बोला था। ओके, जो भी हो बहुत गहरा था। सो जो ये मूवी है meg 2 The Trench, पूरी मूवी देखने के बाद मुझे सच कहूं तो इसके ट्रेलर में जितना भी पार्ट दिखाया गया था वो ज्यादा अच्छा लगा नहीं। सीरियसली अगर आप इसका फर्स्ट पार्ट देखोगे तो कंपैरेटिवली वो ज्यादा अच्छा लगेगा। हाँ, इसमें मेग के अलावा कुछ नए क्रीचर्स भी दिखाए गए हैं। एंड पर्सनल स्पीकिंग मेग की मूवी में मेग को ही ज्यादा भाव नहीं दिया गया है। भाई ये मूवी एक ह्यूमन सर्वाइवल मूवी बन जाती है जिसमें ह्यूमन पर ज्यादा फोकस किया जाता है सर्वाइवल पॉइंट ऑफ व्यू से। प्लीज फिल्मी स्टोरी के नाम पर आपको ज्यादा कुछ नहीं मिलेगा, नो स्टोरी ओनली एक्शन। और शायद वैसे भी ज्यादातर लोग इसे बस इसके एक्शन क्रीचर्स के साथ सीक्वेंस के लिए ही देखने जाएंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में क्या हो रहा है, क्यों वो लोग पानी में जा रहे हैं, अंदर इतनी मगजमारी करने की जरूरत ही क्या है भाई। वो बताया तो गया है लेकिन इस तरीके से नहीं कि पब्लिक उससे कन्वे हो जाए। इस फिल्म में पर्टिकुलर क्या है ना कि पब्लिक को अगर एक्शन चाहिए तो एक्शन मिलेगा, पब्लिक को चाहिए अलग अलग फीचर्स जिससे लड़ते वक्त टेंशन भरा माहौल क्रिएट हो तो वो भी मिलेगा, पब्लिक को चाहिए खून खराबा तो हाँ वो भी मिलेगा। और ऊपर से दो घंटे से भी कम की फिल्म है तो टाइम का पता भी नहीं चलेगा। बट स्टोरी को बाजू में रखे ना तो जेसन जो इस फिल्म के लीड एक्टर है वो और शार्क जब भी स्क्रीन पर आएंगे आपको मजा बहुत आएगा। एक्शन सीन्स बहुत कमाल के बनाए गए हैं, वीएफएक्स और सीजीआई के डिपार्टमेंट को बढ़िया ही बोल सकते हैं, नेचुरल लगते हैं एंड सभी एक्टर्स ने भी बहुत अच्छा काम किया है। पर जितनी भी आज तक आपने शार्क से रिलेटेड मूवीज देखी होगी ये फिल्म वैसी ही है। आई I mean mean, वो शार्क थोड़ी बड़ी है, खूंखार है, उसे मारना है, लोगों को बचाना है बस। तो कुछ ऐसा एकदम से सोचकर मत जाना कि इसमें कुछ आउट ऑफ द बॉक्स आपको मिल जाएगा, लेकिन एंटरटेनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से ये फैमिली फ्रेंडली भी है। इंग्लिश में गालियां है बट वो म्यूट कर दी गई है और कोई वल्गर सीन वगैरह नहीं है। सो ओवरऑल अगर बात करूं तो it's an average one time watch entertainer movie and इसीलिए इसकी रेटिंग भी एवरेज ही होगी। 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में।